오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해.
राधे राधे, गुड मॉर्निंग मेरी प्यारी सी फैमिली। तो चलिए सवेरे की शुरुआत करते हैं। हमें प्रभु ने एक और नया दिन दिखाया है कि हम इस दिन को जी सकें, अपनों के साथ रह सकें और इन खूबसूरत पलों को रख सके समेट कर। तो सबसे पहले तो हम अपने प्रभु का शुक्रिया अदा करेंगे। तो सवेरे की शुरुआत हो गई है, पितरों को पानी दिया जा चुका है क्योंकि ये चल रहे हैं पितृपक्ष। तो इस टाइम पे पूजा पाठ भी काफ़ी होती है और जिस दिन तिथि होती है उस दिन तो कुछ ज़्यादा ही काम होता है। तो मेरे यहाँ भी पितरों को पानी दिया जा चुका है और मैंने अब पूजा की शुरुआत करी है। तो थोड़ा सा मुझे अभी मंदिर और साफ़ करना है, कबर्ड थोड़े साफ़ करने हैं। यहाँ पे ना बार बार दिन भर वहाँ मैं खोलती हूँ तो आ, तेल वगैरह के हाथ, घी के हाथ जो लगते हैं ना, तो वो वहाँ पे गंदा हो जाता है कबर्ड में, आपको साइड में दिख रहा होगा। तो मुझे थोड़ा इन्हें भी साफ़ करना है, लेकिन टाइम बिल्कुल नहीं मिल रहा है, इसलिए अभी इन्हें छोड़ दी हूँ। एक दो दिन में ज़रूर साफ़ कर लूँगी। तो पहली शुरुआत तो भगवान से। तो हम किसी भी देवी देवता को, किसी भी धर्म के हों, हमें अपने प्रभु का शुक्रिया ज़रूर अदा करना चाहिए कि उन्होंने हमें एक नया दिन दिखाया है, हमें फिर से एक नया जीवन दिया है, हम अच्छे से उठे हैं, हमने अपना काम किया है और हमने फिर से इस दुनिया को देखा है। तो इसके लिए हमें अपने प्रभु का शुक्रिया ज़रूर अदा करना चाहिए। वो हम किसी भी रूप में कर सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं। इसका ये नहीं है मतलब कि हम दो घंटे पूजा पाठ करें या दो घंटे उन्हें याद करें। हम पाँच मिनट भी अगर अपने प्रभु को याद करें और हम उन्हें धन्यवाद करें इस दिन के लिए कि आपने जो हमें दिन दिखाया है ये बहुत खूबसूरत है, तो उतने भी, भी हमारे प्रभु हमसे खुश हो जाते हैं। तो फूल लेकर आज बहुत कम फूल मिले हैं और सिर्फ वाइट कलर के, तो जो मेरे टेरेस गार्डन पर लगे हुए हैं पर्पल अपराजिता, मैंने वही तोड़ ली हूँ। थोड़े बहुत बस मिल पाए हैं, आज ज़्यादा फूल नहीं मिले थे। तो इस टाइम पे फूलों की बहुत मारामारी है, मतलब पूरे शहर में आपको फूल देखने को नहीं मिल रहे हैं। सवेरे हम पाँच बजे जब उठ के घूमने जाते हैं ना, तो ऐसी लाइन लगी होती है पूरे आ, सड़क पर, जहाँ जहाँ फूल के झाड़ हैं, मतलब फूल बचते ही नहीं हैं। थोड़े बहुत जो हमें मिलते हैं हम लेकर आ जाते हैं और हमारे घर में जो लगे हुए हैं उन्हीं से काम चला रहे हैं। तो मुझे पूजा में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है क्योंकि मैं डेली ही अपने भगवान को स्नान करवाती हूँ। हाँ, कभी मुझे कहीं जल्दी जाना है, सवेरे छः सात बजे अगर मुझे जाना है तो फिर मैं, मेरा यह होगा कि मैं दूबा से बस स्नान कराऊंगी, या फिर जो गुरुवार का दिन होता है उस दिन मैं सिर्फ दूबा से स्नान कराती हूँ, उस दिन पूरा मतलब स्नान नहीं करवाती हूँ।
तो उस दिन छोटा स्नान हो जाता है। बाकी मेरे हर दिन ये होता है कि पूरा स्नान करवाती हूँ तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है पूरी पूजा में। हल्दी, चंदन, तिलक जब हम सब कुछ करते हैं और हवन वगैरह अगर कर रहे हैं तो उसमें फिर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो मैं हवन भी कर रही हूँ क्योंकि अभी सोलह दिन के महालक्ष्मी के व्रत चल रहे हैं तो ये मेरा ब्लॉग थोड़ा सा लेट हो सकता है क्योंकि मैंने इसे थोड़ा सा लेट ही एडिट किया था तो इसलिए तो ये अभी महालक्ष्मी के व्रत चल रहे थे तो मैं डेली ही इसमें महालक्ष्मी का हवन भी करती हूँ। तो पूजा करने के बाद मैं किचन में आ गई और यहाँ पे मैं बना रही थी चाय। तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ मनी प्लांट। मैंने एक ये लिया है ऑनलाइन ही बुलवाया है मैंने फ्रिज मैग्नेट। तो इसे मैंने यहाँ पे लगाया है और थोड़ा सा ना कुछ चेंजेस भी कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे जो रैक था इसका सारा सामान हटाई हूँ और ये मैंने रात में हटाई थी, सारे डब्बे मैंने साफ़ करी हूँ और यहाँ भी अरेंज करके देख रही हूँ। फुल व्यू बाद में दिखाऊँगी आप लोगों को कि मैंने यहाँ मैं यहाँ किस तरीके से सब कुछ अरेंज कर रही हूँ। तो जो डब्बे मेरे धुले रखे थे उनमें सब कुछ भर देती हूँ।
तो मेरे किचन के सारे काम हो गए हैं, खाना वाना बन गया है, खाना खा भी लिए हैं और आ, मैंने अभी ना कपड़े डाल दिए धोने के लिए क्योंकि कल थर्सडे है तो कल कपड़े नहीं धुल पाएंगे, तो मैं सोच रही अभी कपड़े डाल दूंगी। और आज मुझे अपनी किटी में भी जाना है, तीन बजे जाना है, तो अभी एक से डेढ़ बज रहे हैं, बीच में है टाइम, तो मैंने सोचा तब तक थोड़ा सा बेडशीट वगैरह भी चेंज करना है, इसको कर लेती हूँ, उसके बाद कपड़े डालूंगी और उसके बाद फिर मैं रेडी होना स्टार्ट होंगी। तो आज हमारी जो किटी की थीम है वो गुजराती प्लस पंजाबी है, मतलब गुज-, गुजराती साड़ी, गुजराती स्टाइल में साड़ी पहनना है और साथ में हमें लगाना है परांदा। तो परांदा लगाने के लिए अभी मुझे समझ नहीं आ रहा कैसे करूँ क्योंकि मुझे परांदा लगाते बनता नहीं है। परांदा है, यहाँ से देख रही हूँ कि ज्योति निकलेगी तो उसको बुलाऊंगी और उससे मैं लगवाऊंगी परांदा। तो चलिए जल्दी से ये काम निपटाते हैं और उसके बाद फिर रेडी वेडी होते हैं, वहां जाएंगे। थोड़ा बहुत कुछ आपको वहां का दिखाऊंगी।
तो मैं ना ज़्यादातर यही कोशिश करती हूँ कि मैं जब सारा काम वाम कर लूँ उसके बाद मैं बेडशीट वगैरह मैं अपनी चेंज करूँ। तो मॉर्निंग में तो जब सब उठ जाते हैं तो बिस्तर में ठीक कर देती हूँ या मेरे हस्बैंड बच्चे कोई भी कर देते हैं, लेकिन मैं बेडशीट वगैरह जब चेंज करने की बारी आती है तो मैं सोचती हूँ कि सारे काम वगैरह निपट जाएं उसके बाद आराम से करूँगी। और फिर हमें मतलब सोचने का भी टाइम रहता है कि हाँ कौन सी बेडशीट लगाना है। और फिर अगर सवेरे जल्दबाजी में कर रहे हैं तो फिर तो कभी कोई पिलो कवर नहीं मिलता है तो कहीं कोई कुछ नहीं मिलता है, ऐसा होता है। तो यहाँ पर मैं ना ये काम दोपहर को लगाती हूँ ज़्यादातर। तो कपड़े वगैरह भी धुलते रहेंगे जब तक मेरे, तो ये काम मैं यहाँ के निपटा लूँगी। और ये पंद्रह मिनट का काम होता है, लेकिन कभी-कभी ना ये काम भी हमें बहुत भारी से लगते हैं कि पंद्रह मिनट की हमें सफाई करनी है, मतलब हमें बहुत भारी लगता है कि सफाई करना बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये सिर्फ पंद्रह मिनट में मैंने यहाँ की सारी सफाई करी, सब डस्टिंग वगैरह करी और उसके बाद रूम को एकदम क्लीन कर दिया।
और यहाँ पे मैं एक दोहर बिछा रही हूँ। ये मैंने ना आ, मतलब एक शॉप से ली थी, मैंने नागपुर की एक शॉप से ख़रीदी थी, ये ऑनलाइन नहीं है। तो काफ़ी अच्छी दोहर है ये। और दोपहर को ज़्यादा ठंड वगैरह भी नहीं लग रही है। जब ठंड लगेगी तो कंबल ही हमें रखना पड़ेगा, ब्लैंकेट वगैरह, लेकिन अभी दोहर से काम हमारा आराम से चल जाता है। तो मेरी यहाँ पूरी सफाई हो गई है। तो देखिए रूम बिल्कुल ऐसे चक बिल्कुल चमक गया है, लेकिन ये रूम ना थोड़ी देर के लिए चमकता है। अभी मेरे बच्चे आके यहाँ कूदना शुरू कर देंगे। बच्चा तो ज़्यादा नहीं है, एक ही है अभी घर पर, लेकिन वो भी कभी-कभी ना पूरा अव्यवस्थित कर देता है, कुछ ना कुछ ढूंढने लगेगा और पूरा घर फिर अव्यवस्थित हो जाता है। तो ऐसा मेरे रूम की हो गई है सफाई। तो मैं जल्दी से कपड़े वगैरह डालती हूँ और उसके बाद रेडी होती हूँ और आप लोगों से मिलती हूँ किटी में। तो मैं आ गई हूँ अपनी किटी में और यहाँ पर अभी चल रहा है हौज़ी। तो हमारी ये सेकंड किटी है और इसमें हौज़ी खेला जाता है। और जो मेरी एक और किटी है उसमें हौज़ी वगैरह नहीं खेलते, हम लोग सिर्फ गेम खेलते हैं। यहाँ भी गेम होता है लेकिन मैं गेम का कोई वीडियो नहीं बना पाई। तो चलिए फिर अब चलते हैं घर को।
दोस्तों तो मैं किटी से आ गई हूँ घर और सारा मैंने कुछ चेंज कर लिया और आपसे कुछ शेयर करना था। मैं जैसे ही अपने कपड़े वगैरह साड़ी वगैरह चेंज करके और जैसे ही यहाँ बैठी हूँ ना, तो मेरी ये पैर का जो घुटना है, उल्टे पैर का घुटना, ये एकदम से मुड़ गया। इतनी जोरों का दर्द मुझे हुआ है कि मैं बता नहीं सकती। मतलब अभी जस्ट मुझे सृजन ने, सॉरी अचल ने मूव लगाया है और आ, मैं ट्यूब भी लगा रही थी, दिखाती हूँ। तो मुझे इतना जोरों का दर्द हो रहा है, ये ट्यूब लगा रही हूँ अभी, बस थोड़ा सा बचा है ये। तो मेरे पैरों में इतना ज़्यादा दर्द शुरू हो गया कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं चलूँ कैसे, मुझे चलते भी नहीं बन रहा है। और आज बस आके बस मैं बैठी हूँ, मतलब ऐसे कपड़े चेंज करी और आके बस ऐसे बैठी हूँ और इतनी जोर से ये जो घुटना होता है ना, ये हमारे घुटने की जो बटकी कहते हैं इसको, ये एकदम से ऐसा लग रहा है जैसे कट से आवाज आई बहुत जोरों से। तो इतना ज्यादा दर्द हो रहा है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगी। तो ब्लॉग को तो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ, जितना भी कुछ छोटा सा ही बना है। और बस अब मैं जल्दी ठीक होती हूँ और आप लोगों को मिलती हूँ अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye and take care. और मुझे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं सीढ़ी उतर के नीचे कैसे जाऊँ, या तो फिर अचल को आवाज़ देती हूँ, अचल आएगा तब मुझे लेके जाएगा। तो आज का मेरा ब्लॉग ऐसा था, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, मतलब 10 मिनट तो मैं ऐसे ऐसे हो गई कि बता नहीं सकती, मतलब इतनी ज़ोरों से चीखी कि अचल दौड़ के ऊपर आया कि क्या हो गया, और थोड़ा उसी ने लगाया मूव वगैरह मुझे और थोड़ा ऐसे दबाया पैर को, पंजों को, तो थोड़ा सा तब मुझे रिलीफ लग रहा है। लेकिन मैं जैसे ही चल रही हूँ ना तो बहुत ज़ोरों का दर्द हो रहा है। मैंने सोचा आप लोगों से शेयर करूँ और अब ब्लॉग को कर रही हूँ एंड। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, और तब तक मेरा पैर भी ठीक हो जाए। तो चलिए बाय बाय।